आइए गुणा सीखें। गुणा करना। मेरे विचार से किसी भी चीज़ को बताने का सही तरीका है कि कुछ उदाहरण दिए जाएँ। मेरा पहला उदाहरण दो गुणा तीन है। शायद अब तक आप जान गए हैं कि दो जमा तीन क्या होता है। दो जमा तीन बराबर होता है पाँच। यदि आपको इसे दोहराने की ज़रूरत है तो आप सोच सकते हैं कि यदि मेरे पास दो आम है और मैं इनमें तीन अमरूद और मिला दूँ तो मेरे पास कितने फल होंगे? आप कहेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह यदि हम संख्या रेखा खींचे तो वैसे आपको इसे दोहराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस धारणा को पक्का करने में नुकसान भी नहीं है। और ये होते हैं शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच। यदि आप शून्य से दो स्थान दाएँ की तरफ़ हैं और जब हम जोड़ते हैं तो हम दाईं ओर बढ़ते हैं। यदि आपको तीन जोड़ना है तो आप दाईं ओर तीन स्थान बढ़ेंगे। इस तरह आप जानते हैं कि यदि मैं दाईं तरफ़ तीन बढ़ता हूँ, एक, दो, तीन, तो मैं पाँच पर पहुँच जाता हूँ। दोनों ही तरीकों से आप समझे कि दो जमा तीन बराबर है पाँच। अब दो गुणा तीन क्या होता है? गुणा करने के बारे में हम ऐसा भी कह सकते हैं कि यह केवल बार बार जोड़ना है। वास्तव में इसका यही मतलब है, लेकिन ये थोड़ा पेचीदा है। आपको यहाँ दो और तीन को जोड़ना तो है, पर सीधे सीधे नहीं। असल में इसे देखने के दो तरीके हैं। आप दो को ही तीन बार जोड़ने वाले हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ? अच्छा, तो हम कहेंगे दो जमा दो जमा दो, लेकिन ये तीन कहाँ गया? चलिए पहले देखते हैं यहाँ कितने दो हैं। देखते हैं ये एक, दो, तीन। हमारे पास तीन दो हैं। मैं यहाँ अंकों को ऐसे ही गिन रहा हूँ जैसे पहले अमरूदों को गिना था। मेरे पास तीन अमरूद थे, अब मेरे पास तीन दो हैं। तो ये तीन बताता है कि हमारे पास कितने दो हैं। अब दो गुणा तीन क्या हुआ? यहाँ मैंने दो को लिया और इसे ही तीन बार जोड़ दिया। इस तरह दो जमा दो बराबर चार, चार जमा दो बराबर छह हुए। अब इसे सोचने का ये एक तरीका है। इस पर हम दूसरे तरीके से भी विचार कर सकते हैं। जैसे दो को ही तीन बार जोड़ने की बजाय हम तीन को दो बार जोड़ सकते थे। मैं जानता हूँ कि ये थोड़ा चक्कर में डाल सकता है, लेकिन ज्यों-ज्यों अभ्यास करेंगे तो इसे समझ जाएँगे। मैं उसी कथन को यहाँ दोबारा लिखता हूँ, दो गुणा तीन, इसे तीन गुणा दो भी लिख सकते हैं।
यानी तीन जमा तीन। एक बार फिर आप पूछेंगे कि दो कहाँ गया? आप जानते हैं, मैंने दो बार तीन लिखा है। जब हम जोड़ करते हैं तो हमारे पास कम से कम दो चीज़ें होती है। मेरे पास भी है, मेरे पास दो चीज़ें हैं, मेरे पास तीन चीज़ें और भी हैं। तो इस तरह ये दो और तीन ओझल नहीं होते। जब मैंने दो और तीन को जोड़ा तो हम पाँच पर पहुँचे। लेकिन मैं यह कहता हूँ कि दो गुणा तीन भी वही होगा जो तीन जमा तीन है। इस सवाल में दो कहाँ गया? यहाँ दो मुझे बताता है कि तीन को कितनी बार जोड़ना है। ये दिलचस्प है कि मैं किसी भी तरीके से दो गुणा तीन को हल कर सकता हूँ। मैं इसे दो जमा दो जमा दो लिख सकता हूँ या दो को दो से तीन बार जोड़ना, या मैं इसे तीन को ही दो बार जोड़ने के रूप में लिख सकता हूँ। लेकिन ध्यान दे, हमें वही उत्तर मिलता है। तीन जमा तीन क्या होगा? ये भी छह होता है। गणित में चाहे कोई भी तरीका लें, जब तक आपका तरीका सही है, आपको वही उत्तर मिलेगा। इस तरह दो आदमी अलग-अलग तरीकों से इसकी कल्पना कर सकते हैं। जब तक वो सही ढंग से दो अलग सवालों पर कल्पना करते हैं, उनका समाधान एक जैसा होगा। आप शायद पूछें कि ये गुणा कब और कहाँ उपयोगी होता है। कई बार ये जोड़ने को आसान बना देता है। आइए समझने के लिए फलों की उपमा जारी रखते हैं। उपमा यानी जब हम किसी चीज़ को किसी और रूप में लेते हैं, जैसे यहाँ फलों का उदाहरण लेते हैं। मान लो मेरे पास नींबू हैं। मैं नींबुओं का ढेर बनाता हूँ। इन्हें तीन तीन के ढेर में बनाएँगे। एक, दो, तीन। मैं गिनती नहीं करूँगा क्योंकि इससे हमें सीधा जवाब मिल जाएगा। मैं केवल नींबुओं का ढेर बनाता हूँ। अब यदि मैं कहूँ कि बताइए यहाँ कितने नींबू हैं, आप सभी नींबुओं को गिनने लगेंगे। आपको बताने में बहुत समय चाहिए कि यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह नींबू हैं। असल में मैंने आपको उत्तर दे दिया है। हम जानते हैं कि ये बारह नींबू हैं। गिनने का एक और आसान तरीका भी है। ध्यान दें, हर एक ढेर में कितने नींबू हैं। मेरे विचार में आप जानते हैं और बताने की जरूरत नहीं कि ढेर क्या होता है। तो एक ढेर में कितने नींबू हैं? अच्छा, तो एक ढेर में तीन नींबू हैं। अब एक और प्रश्न पूछता हूँ, यहाँ कितने ढेर हैं? ठीक, यह पहला, दूसरा, तीसरा और यह चौथा ढेर है।
तो इसे गिनने का आसान तरीका यह है, हर एक ढेर में तीन नींबू हैं और हमारे पास चार ढेर हैं। उम्मीद है आप चकराएँगे नहीं बल्कि इसका मजा लेंगे। हमारे पास चार ढेर हैं, इस तरह चार गुणा तीन नींबू हुए, चार गुणा तीन, और ये नींबुओं की संख्या बारह के बराबर होनी चाहिए। इसके बारे में विचार करते हैं। चार बार तीन, जब आप ये शब्द बोलते हैं तो मैं इसकी कल्पना करता हूं, मैं चार गुणा तीन की कल्पना करता हूं। इस तरह तीन को चार बार जोड़ना, तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन। यदि हम जोड़ें तो तीन जमा तीन है छह, छह जमा तीन है नौ और नौ जमा तीन है बारह। हमने यहाँ वीडियो के इस भाग में सीखा कि इस गुणा को हम तीन बार चार के रूप में भी हल कर सकते हैं। आप इसका क्रम बदल सकते हैं। ये गुणा की विशेषताओं की तरह रोचक और उपयोगी भी है कि इसमें चार को तीन बार भी लिखा जा सकता है। चार जमा चार जमा चार, आपने चार को चार से तीन बार जोड़ा, चार जमा चार है आठ, आठ जमा चार है बारह। इसे प्राय चार तिया या तीन चौके कहा जाता है। जब वे कहते हैं कि चार तिया, उनका मतलब है चार बार तीन जोड़ें तो क्या होगा। इस तरह ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा तीन है। जब आप जोड़ें तो चारों तीन कितने होंगे? ये बारह होंगे। आप ये भी कह सकते हैं कि तीन चौके कितने होंगे। इसे अलग रंग में लिखते हैं। ये चार तिया है, मेरा मतलब चार बार तीन है। यदि मैं कहूं कि चार तिया लिखें और उन्हें जोड़ें तो ये वही होगा, और ये चार बार तीन या तीन बार चार होगा, और ये अलग रंग में ये तीन चौके हैं। इसे तीन गुणा चार भी लिखा जा सकता है। ये सभी बारह के बराबर होंगे। अब शायद आप ये कहेंगे ये अच्छा है, लेकिन सवाल हल करने की बजाय नींबुओं को गिनने में कम समय लगता है, ठीक? वह केवल अभी अच्छा है क्योंकि गुणा करना आपके लिए नया है, लेकिन आप देखेंगे कि गिनने में भी गुणा है और असल में ये अनेक बार है। मैं गुणा के इस वीडियो में अनेक शब्द का ज्यादा प्रयोग नहीं करना चाहता। जहां नींबुओं के हर एक ढेर में तीन के बजाय सौ नींबू हों और नींबुओं के सौ ढेर हों, वहाँ इन सभी को गिनने में आपका सारा समय लग जाएगा। ऐसी स्थिति में गुणा करना उपयोगी होगा। बेशक हम अभी सौ का सौ से गुणा नहीं सीख रहे हैं। अब मैं आपको एक तरकीब बताता हूँ। मुझे याद है जब मेरी बहन तीसरी कक्षा में और मैं किंडरगार्टन में था तो वो इसी तरह मुझसे होशियार बनती थी। वो कहती थी अच्छा तीन गुणा एक क्या होगा? और मैं अपने दिमाग में सोचकर कहता, ओह, ये तीन जमा एक की तरह है। ये तो तीन जमा एक यानी चार हुआ। मैं यही कहता कि तीन गुणा एक बराबर चार हुआ। और वो कहती, नहीं बुद्धू, ये तीन होगा। मैं पूछता, ये कैसे हो सकता है? विचार करते हैं इसका क्या मतलब होता है। आप इस तीन को तीन इक्कों के रूप में देख सकते हैं। और तीन एक क्या होते हैं? ये एक जमा एक और जमा एक हैं। ये बराबर हुआ तीन। या आप इस तीन को एक बार की तरह देख सकते हैं। इस तरह तीन गुणा एक क्या होगा? ये कितना आसान है, ये केवल तीन होगा। आप इसे एक गुणा तीन भी लिख सकते हैं, एक गुणा तीन। इसलिए एक गुणा कोई संख्या या कोई संख्या गुणा एक, वही संख्या होगी। इस तरह तीन गुणा एक है तीन, एक गुणा तीन है तीन। मैं कह सकता हूँ सौ गुणा एक बराबर है सौ, या एक गुणा उनतालीस बराबर है उनतालीस। मेरे ख्याल से आप अभी इतनी बड़ी संख्याओं से परिचित है, यही तो रोचकता है। अब गुणा के बारे में एक और रोचक बात बताता हूँ, और वो है जब आप शून्य से गुणा करेंगे। उसी उपमा या जोड़ने के उदाहरण से शुरू करते हैं। उम्मीद है आपने सीखा है तीन जमा शून्य है तीन, क्योंकि हमने तीन में कुछ नहीं जोड़ा है। यदि आपके पास तीन सेब हैं और मैं शून्य सेब देता हूँ तो आपके पास अभी भी तीन सेब होंगे। शायद मैं अंक तीन पर ही अटक गया हूँ, इसे बदलते हैं। चार बार शून्य क्या होगा? यह कहा जाता है चार बार शून्य। तो शून्य जमा शून्य जमा शून्य जमा शून्य क्या होगा? ठीक, ये शून्य होगा। शून्य जमा शून्य जमा शून्य जमा शून्य, ये शून्य ही होता है। इसे सोचने का एक और तरीका है। मैं कह सकता हूँ चार शून्य बार। मैं शून्य बार चार कैसे लिखूँगा? मैं यहाँ कुछ नहीं लिखूँगा, ठीक? क्योंकि यदि मैं कुछ लिखता हूँ, यदि चार लिखूं, लेकिन मेरे पास कोई चार नहीं है। ये चार है, इसे लिखते हैं। ये चार शून्य है।
लेकिन मैं शून्य चौके भी लिख सकता हूँ। शून्य चौके कितना होगा? तो मैं यहाँ खाली स्थान छोड़ता हूँ। यहाँ कोई चार नहीं है, ये तो केवल बड़ा खाली स्थान है। एक और रोचक बात हुई, इस तरह कोई संख्या गुणा शून्य है शून्य। मैं एक बड़ी संख्या लिख सकता हूँ, चौवन लाख तिरानवे हजार छह सौ बानवे गुणा शून्य, ये किसके बराबर होगा? ये भी शून्य के बराबर है। और ये संख्या गुणा एक क्या है? ये फिर वही संख्या होगी। शून्य गुणा सत्रह क्या है? फिर से वो शून्य होगी। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।